पने शुरु आठ lootilia करेंगे अमारे साथ हमारे सयोगी लेले कंपाल लगतार बनी हुए हैं लेले किया कुछ जानकारी मिल पा रही हैं अपसे कुछी समय में शपत ग्रहारो शूरू हो जाएगा यहां पर मुक्विमंद्री पत की शपत्थ ग्रहारण करेंगे नाम लगतार अ आपने आ रहे हैं लेकिन किसी पर अभी आधिगारिक पुस्ट्री नहीं हुई है। अभी आधिगारिक पुस्ट्री नहीं हुई है। आदमी जानना चाता है इसका और अगर हम बताएं कि जो आखिर इस कैबिनेट में कौन शामिल होने जा रहा है। तो उसमें जो सबसे बड़े एहम चर्चित नाम हैं उन चर्चित नामों में जो है सबसे बड़ा नाम है पहला महिपाल ढांडा का जो कि पिछली सरकार में भी मंत्री थे और इस बार फिर जीत कर आये हैं। इसके अलावा मूल चंच शर्मा का नाम भी बताए जा रहा है और जो कि फरीदाबाद से एक ब्रह्मन चेहरा हैं तो अगर वो कास्ट कॉम्बिनेशन में भी सठीक बैठते हैं और दूसरी चीजों में अनुभाव में भी सठीक बैठते हैं तो ये दो नाम तो ये माने जा रहे हैं इसके अलावा अगर देखा जाए तो फरीदाबाद से विपुल गोयल भी आते हैं उनको भी मंत्री मंदल में लिया जा सकता है साथ ही राव नर्बीर सिंग है उनको भी मंत्री मंदल में लिया जा सकता है राव नर्बीर सिंग और विपुल गोयल ये वो दो नाम ह होगे इसके बाद आते हैं महिला कोटे में अगर महिला कोटे में इस बार देखा जाए तो सावित्री जिंदल का एक नाम आ रहा है कि सावित्री जिंदल को भी कैबिनेट में जगह मिल सकती है आरती राव शूती चौधरी यह साविमला चौधरी यह ऐसे नाम है जिनको इस ब जो है यादव साधने के लिए अहिरवाल साधने के लिए जो है अहिरवालों की बेल्ट से तक्रीबन नौ मेंसे आठ सीटे भारती जनता पाटी जीत कर आई है तो ऐसे में उनको ज्यादा प्रतिनिद्थ देते हुए जो है दो लोगों को वहां से शामिल किया जा सकता है और बारती राव को भी शामिल किया जा सकता है जो की राव इंदरजीत सिंग की बेटी है तो ऐसे में कुल मिलाकर जो है शक्ति संतूलन बनाते हुए आज भारती जनता पार्टी सरकार का एक बार फिर से शपत गंड समारों होने जा रहा है और मुख्य मंत्री नैप सिंग सैनी ड तो उसमें जाती कितनी माइने रखती है क्या जाती के अधार पर ही मंत्री बनाए जा सकते हैं देखे वो हमेशा ही देखा जाता है जया और वो सभी सरकारों में वो चीज़े देखी जाती है हर तबके को परतिन धित्त मिलता है अन्य था ये विपक्ष के पास एक मौका हो जाता है ये कहने के लिए कि उनके साथ अन्याय कर दिया इनके साथ अन्याय कर दिया तो ऐसी चीजों को बचने के लिए ऐसी चीजों को साधने के लिए जो है इस तरह का कास्ट कॉंबिनेशन बनाया जाता है और कास्ट कॉंबिनेशन को परतिन धित्त देने का मतलब यह है कि वो सर्व समावेशी जो सरकार बनती है वो फिर राज्य के विकास में काम करती है और उस तरीके से जुटती है तो ये सारी चीजे जो है ये बेहत एहम है और इन एहम चीजों में अब देखना ये होगा कि आज नाइप सिंग सैनी कैबिनेट में किसको जगा मिलती है क्योंकि इस बार माना जा रहा है कि कुछ युवा चेहरों को भी शामिल किया जा सकता है और अगर युवा चेहरे शामिल होते हैं तो निश्चित तोर पर कैबिनेट की तस्वीर कुछ बदली हुई सी नजर आएगी और अब किसको मौका मिलता है आला कमान ने किसके नाम पर महर लगाई है ये अपसे कुछी घंटों में जो है साफ हो जाएगा अब बिलकुर इसका इंतजार हम सभी को करना होगा बिराल तमाम चौनकारी साजा करने के लिए लेलित बहुत शुक्री आपका